हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar with Ayush. और दोस्तों बात करेंगे इस वीडियो में HCL TECH के Q3 numbers के बारे में। तो इनके भी Q3 results announce कर दिए गए हैं एंड किस तरीके के नंबर्स निकल के आए हैं HCL TECH के, ये हम समझेंगे इस वीडियो के अंदर। तो वीडियो को देखिएगा पूरा ज़रूर। सो फ्रेंड्स, HCL TECH के नंबर्स पर हम आ चुके हैं एंड नंबर्स को देख लेते हैं। सारे नंबर्स क्योंकि करोड़ में ही है तो कोई दिक्कत नहीं है। तो चलिए इनको बात करते हैं सबसे पहले कंपनी के रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन के बारे में, राइट। कंपनी का कितना रेवेन्यू रहता हुआ नजर आया है। सो दोस्तों कंपनी का रेवेन्यू जो पिछले साल था वो था करीबन 26,700 करोड़, 26,700 करोड़ से दोस्तों कंपनी का रेवेन्यू बढ़कर 28,446 करोड़ हो चुका है। 28,446 करोड़ के आसपास कंपनी का रेवेन्यू आता हुआ नजर आया है। यानी यहाँ पर आप साफ देख सकते हैं जो ग्रोथ है कंपनी के रेवेन्यू में वो आपको साफ साफ नजर आई है। 26,672 करोड़ का दोस्तों कंपनी का रेवेन्यू था इसके प्रीवियस क्वार्टर में। तो प्रीवियस क्वार्टर से भी कंपनी ने एक बहुत बढ़िया जंप किया है, ऑलमोस्ट 28,446 करोड़। यानी हम ये कह सकते हैं कि कंपनी का बिजनेस काफ़ी अच्छे तरीके से ग्रो करता हुआ नजर आया। तो इन टर्म्स ऑफ रेवेन्यू तो बढ़िया है। टोटल इनकम समझते हैं दोस्तों, कंपनी की टोटल इनकम थी पिछले साल करीबन 26,960 करोड़। यहाँ पर भी आपको एक अच्छी खासी ग्रोथ विजिबल देखने को मिली है बिकॉज 26,960 करोड़ से कंपनी का जो टोटल इनकम है वो बढ़ के करीबन 28,816 करोड़ पर आया। तो यहाँ पर भी आप वाई ओ वाई एक बढ़िया जंप देखेंगे। वही Q on Q, Q on Q दोस्तों कंपनी का जो टोटल इनकम था पिछले साल, सॉरी पिछले क्वार्टर में वो था 27,037 करोड़ और ये बढ़कर 28,816 करोड़ हो चुका है। इसका मतलब ये है कि साफ है कि कंपनी का क्योंकि रेवेन्यू में परफॉर्मेंस काफ़ी बढ़िया देखने को मिला तो उसका इंपैक्ट इनकम पे है। यानी ओवरऑल यहाँ पर कंपनी ने वाई ओ वाई भी ग्रोथ दिखा दी and quarter on quarter basis पर भी कंपनी ने ग्रोथ दिखा दी। इसके बाद दोस्तों आते हैं सबसे इंपॉर्टेंट फिगर जो है कंपनी का मुनाफा। कितना कंपनी का मुनाफा आया है, तो कंपनी का मुनाफा आप देख सकते हैं, net profit, total profit for the period कितना रहा है। सो फ्रेंड्स कंपनी ने पिछले आ, साल का कम मुनाफा किया था ऑलमोस्ट इसी क्वार्टर में 4096 करोड़ का। कितना? 4096 करोड़ का। और अब कितना प्रॉफिट आ चुका है? 4351 करोड़ का। जी हाँ, कंपनी की साफ साफ ग्रोथ देखने को मिली क्योंकि 4351 करोड़ पे दोस्तों कंपनी का प्रॉफिट आता हुआ देखने को मिला है, जो प्रीवियस क्वार्टर तक कितना था, प्रीवियस ईयर तक 4096 करोड़, प्रीवियस क्वार्टर में था ये करीबन 3833 करोड़। ठीक है, 3833 करोड़ से बढ़ के कंपनी का मुनाफा 4351 करोड़ पर आ चुका है। इसका मतलब ये है कि साफ-साफ यहाँ पर भी आपने अच्छी खासी ग्रोथ देखी है। तो नंबर्स से ये दिखता है कि कंपनी के नंबर्स काफ़ी बढ़िया निकल कर आए हैं। अभी हम देखेंगे कि बाजार का अनुमान क्या था, लेकिन यहाँ पर तो कंपनी के numbers on the first look काफ़ी शानदार दिख रहे हैं। अब आते हैं कंपनी के ईपीएस ग्रोथ पे, अर्निंग पर शेयर, कंपनी का कितना अर्निंग पर शेयर देखने को मिला है, राइट। तो दोस्तों कंपनी का अर्निंग पर शेयर यहाँ पर आप देखेंगे, कंपनी का पिछले साल तक दोस्तों अर्निंग पर शेयर था करीबन 15.13 का, अब ये दोस्तों बढ़ के 16.06 का हो चुका है। यानी कंपनी का जो ईपीएस है वो 15.13 से बढ़ के अब 16.06 का हो चुका है। ये प्रीवियस क्वार्टर तक करीबन 14.15 का था और ये अब 16.06 हो चुका है। तो यहाँ पर बात सिंपल है, बात साफ है, क्या है कि कंपनी ने एक बढ़िया ग्रोथ दिखाई है और कंपनी का रेवेन्यू, कंपनी का मुनाफा बढ़िया आता हुआ देखने को मिला है। कंपनी ने डिविडेंड का भी अनाउंसमेंट किया है, तो डिविडेंड भी आपको बता ही देता हूँ।
सो फ्रेंड्स, बोर्ड ने अनाउंस किया है interim dividend of rupees twelve पर इक्विटी शेयर। जी हाँ, बारह रुपये पर इक्विटी शेयर आपको इंटरिम डिविडेंड कंपनी के द्वारा दिया जाएगा, ये कंपनी ने साफ साफ कहा है। और जो इसकी रिकॉर्ड डेट है वो रखी है 20 जनवरी 2024। जी हाँ, 20 जनवरी 2024 इसकी रिकॉर्ड डेट है, ये दोस्तों कंपनी ने साफ कहा है। और कंपनी ने ये भी कहा है कि जो इसका पेमेंट डेट है वो रखा गया है थर्टी फर्स्ट जनवरी 2024। तो इस समय तक आपके पास आप, ये जो डिविडेंड है वो मिल जाएगा। और 20 जनवरी दोस्तों वो तारीख होगी जब इसकी रिकॉर्ड डेट आ जाएगी। और कितने रुपए का डिविडेंड दिया गया, twelve rupees पर इक्विटी शेयर डिविडेंड कंपनी ने अनाउंस कर दिया है। तो होपफुली तो आपको समझ में आ चुका है। लेकिन अगेन जिसमें मैंने कहा था कि कंपनी के नंबर्स को हम समझते हैं बाजार के एक्सपेक्टेशंस के हिसाब से। तो ये आप देख सकते हैं C N B C T V eighteen का क्या पोल था। सी एन बी सी मान के चल रहा था दोस्तों मुनाफा कितना आएगा, 3764 करोड़, और आया कितना है 4350 करोड़। अब देखिए कितना बड़ा जंप है। ये एक्सपेक्टेशंस कहीं तक नहीं थी कि 4000 करोड़ के आसपास पहुंचेगी, लेकिन कंपनी ने 4350 करोड़ का मुनाफा रिपोर्ट किया है। ऑलमोस्ट 15.6% से ज़्यादा का एस्टिमेट से डिफरेंस है। रेवेन्यू, रेवेन्यू मान के चल रहा था करीबन 27,892 करोड़ आएगा, आया कितना 28,446 करोड़, यहाँ पर भी ग्रोथ है। मार्जिन्स, मार्जिन्स 18.7% मान के चल रहा था दोस्तों यहाँ पर सी एन बी सी, लेकिन आया कितना 19.8%, 110 बेसिस पॉइंट ज़्यादा। डॉलर रेवेन्यू 3348 करोड़ की एक्सपेक्टेशंस थी, 3415 करोड़। यानी एक बात आप समझ सकते हैं, कंपनी ने हर एक पैरामीटर पे जो एक्सपेक्टेशंस थी, जो बाजार का अनुमान था, उसको बीट किया है। तो कंपनी के नंबर्स आउटस्टैंडिंग है, मैं ये साफ कह सकता हूँ। क्योंकि आप खुद नोटिस करेंगे कंपनी की ग्रोथ एक क्वार्टर के अंदर कितनी हुई है। कंपनी का प्रॉफिट 13.5% बढ़ा है, एक क्वार्टर की बात कर रहा हूँ। रेवेन्यू 6.7% बढ़ा है। कंपनी का ईबिट ऑलमोस्ट 14.7% बढ़ा है। कंपनी के margin 140 basis point previous quarter से इस क्वार्टर में बढ़े। और जो कंपनी का डॉलर रेवेन्यू है वो भी ऑलमोस्ट 5.9% है। तो कंपनी ने बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस की है और यहाँ पर इस तरीके के नंबर अगर कंपनी पेश करती है तो इस नंबर्स को बहुत ही शानदार माना जाएगा, because ये एक्सपेक्टेशंस के काफ़ी ज़्यादा अबाव है, ये आपको मैं बताने की कोशिश कर रहा हूँ। कंपनी ने क्या कहा है, कंपनी ने ये कहा है कि उनके द्वारा काफ-, उनको काफ़ी ज़्यादा फैंटास्टिक ग्रोथ देखने को मिली है यूएस के टेलीकॉम वर्टिकल के अंदर। इसीलिए दोस्तों यहाँ पर, यहाँ से कंपनी ने मेजर जो है, अपनी ग्रोथ दिखाई है। कंपनी ने ये भी कहा कि discretionary spending has really not picked up, तो ये भी कंपनी ने बताया। कंपनी ने कहा कि pockets like cyber security, S A P, migration data और कह सकते हैं रेजिलिएंट एक्सपेंस, ये सा, साफ साफ नज़र आ रहा है। हाई मैक्रो इंडिकेटर्स है जो ट्रांसलेट कर रहे हैं कि सेंटीमेंट जो है चेंज नहीं होगा ओवरनाइट। तो कंपनी ने भी आपको कंसर्न भी किया है कि कुछ मैक्रो इंडिकेटर्स ऐसे भी हैं जो अभी भी सेंटीमेंट को इतना चेंज होते हुए नज़र नहीं आएंगे। बाकी कंपनी ने ये बताया कि ट्रांसफॉर्मेशन प्रोजेक्ट्स है कंपनी के जो लगातार चल रहे हैं, कॉस्ट टेक आउट डिटेल्स है कंपनी के पास जो कंपनी करेगी, और कुछ कंपनी सेंटीमेंट में have not seen any change in sentiment from a spending perspective. तो ऐसा भी नहीं है कि बहुत ज़्यादा स्पेंडिंग हो रहा है, तो ये भी कंपनी ने साफ साफ बताया। बट ओवरऑल कंपनी का जो मैनेजमेंट है उन्होंने अपने F Y twenty four guidance पे भी हमको बताया कि जो F Y twenty four guidance है कंपनी ने, वो साफ साफ कहा है कि जो रेवेन्यू ग्रोथ है वो करीबन फाइव परसेंट से फाइव पॉइंट फाइव परसेंट के वाई वाई बेसिस पे रह सकती है। जो कंपनी ने फोरकास्ट बताया वो ये भी है कि जो उनका रेवेन्यू आ रहा है from the German engineering firm ASAP, करीबन जो कंपनी ने एक्वायर किया था जुलाई 2023 में फॉर 279 मिलियन डॉलर्स। तो यहाँ पे भी कंपनी जो है वो बेसिकली रेवेन्यू फ्लो होता हुआ नजर आएगा, ऐसा कंपनी के द्वारा साफ साफ बताया गया है। कंपनी ने दोस्तों थर्ड क्वार्टर के अंदर करीबन एटीन लार्ज डील्स जीती है, six in services and twelve in software, ऐसा कंपनी ने बताया। बाकी जो कंपनी का हेड काउंट है, राइट, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। कंपनी ने नेट एडिशन किया है 3617 एम्प्लॉय का। जी हाँ, ये एक अच्छी बात है because बहुत जगह आपको हेड काउंट घटता हुआ नजर आया, लेकिन यहाँ पे कंपनी ने एडिशन किया है। और जो कंपनी के एट्रीशन रेट है वो 12.8% पर आ चुकी है, ड्रॉप हुई है by 12.8%, sorry, lower than 21.7% in the Q three last year. But overall अगर आप मुझसे पूछेंगे, आज दो IT companies के नंबर्स निकल के आए, दो मेजर IT companies के, HCL और विप्रो, नंबर्स HCL TECH के काफ़ी ज़्यादा आगे हैं विप्रो से। और मुझे लगता है कि मंडे को भी HCL TECH आपको हो सकता है कि स्टार परफॉर्मर भी देखने को मिल जाए, because numbers हर एक पैरामीटर पे काफ़ी बढ़िया है। अगर बाजार नहीं चलता है इतने अच्छे नंबर्स पे तो फिर तो कुछ नहीं कह सकते, because अगर आप खुद नोटिस करेंगे इन्फोसिस के नंबर्स उतने तगड़े नहीं थे, लेकिन आज किस तरीके की तेज़ी देखी हम सबने नोटिस किया। लेकिन HCL TECH के नंबर्स मुझे हर एक पैरामीटर पे बहुत शानदार लगे। कंपनी की जो परफॉर्मेंस है, कंपनी साफ कह रही है कि वो लगातार स्ट्रेटेजिक, स्ट्रेटेजिक प्रोग्रेस भी देख रही है HCL software के अंदर। तो ये सब चीज़ें दिखाता है कि हाँ, कंपनी की ग्रोथ तो काफ़ी शानदार है और वो नंबर्स में भी डिलीवर आपको होती हुई नज़र आई है। बाकी ये बात सही है दोस्तों कि आज HCL TECH के अंदर बहुत बढ़िया तेज़ी हमको देखने को मिली। करेंटली स्टॉक आज आप नोटिस करेंगे तो 1553 पर क्लोज हुआ है एंड रिजल्ट से पहले 4.65% का रैली दिखा दिया। तो ये ज़रूर एक दिमाग में क्वेश्चन आता है कि आपको प्री रिजल्ट ही रैली देखने को मिल गई तो क्या रैली ख़त्म हो चुकी है? बट मेरे हिसाब से थोड़ा बहुत और चलना चाहिए। हाँ, ये हो सकता है कि उस दिन आपको 7-8% तो बढ़ता हुआ नजर ना आए मंडे को, अगर आ जाए तो बहुत बड़ी बात हो जाएगी, बट अच्छी बात है कि अगर हो जाता है। लेकिन ये बात ज़रूर है कि अगर आप HCL TECH को पिछले एक महीने में देखेंगे तो 13-14% बढ़ा है और लास्ट छः महीने में ओवरऑल 40% के रिटर्न्स डिलीवर करें। देखिए IT companies, बड़ी IT company इस तरीके से चलेगी और आपको पता ही है कि देखिए किस तरीके के रिटर्न्स हाँ सारी IT companies deliver करें। तो ये है कि आपको जस्ट फोकस रखना है कि इनके अंदर ग्रोथ होगी। हाँ ज़रूर देखिए टाइम ऐसा आएगा जब ख़राब आएगा, कभी बहुत अच्छा आएगा, बट ओवरऑल ये है कि एक अच्छी कंपनी है अगर आपके पास है पोर्टफोलियो के अंदर, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, अपने पोर्टफोलियो को बना के रखिए हिस्सा। तो फ्रेंड बाकी आप लोगों को क्या लगता है कौन से लेवल्स पे HCL TECH मंडे को ट्रेड करेगा? क्या सत्रह सौ रुपये का लेवल HCL TECH में देखने को मिल सकता है मंडे को? comment सेक्शन में जरूर बताइएगा। Thank.